Hello friends, welcome back to our channel Find Everything. Weekly current affairs में आज हम देखेंगे 29 जनवरी 2024 से लेकर 4 फरवरी 2024 के बीच की कुछ महत्वपूर्ण इवेंट और खबरें। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अभ्यास डेजर्ट नाइट भारत और किन देशों के मध्य होता है? तो दोस्तों, अभ्यास डेजर्ट नाइट भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात के बीच में होता है और यह अभ्यास भारतीय वायुसेना, फ्रांसीसी वायुसेना और अंतरिक्ष बल और संयुक्त अरब अमीरात वायुसेना के साथ यह युद्ध अभ्यास किया जाता है और इस बार इसका आयोजन अरब सागर के ऊपर हुआ है। हमारा अगला क्वेश्चन है, सैंतीसवें सूरज कुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों, यह मेले का आयोजन हरियाणा राज्य में किया जाता है और इस बार हमारी राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 2 फरवरी 2024 को फरीदाबाद हरियाणा के सूरजकुंड में सैंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किया और यह मेला 28 फरवरी 2024 तक चलेगा। और इस बार इस सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले में जो भागीदार राज्य है वह है गुजरात और भागीदार जो देश है इसमें वह है तंजानिया। 2023 संस्करण में इस मेले में आठ राज्यों को थीम राज्य के रूप में दिखाया गया है, जिनमें है आसाम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, सिक्किम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। और इस मेले की जो शुरुआत है पर्यटन विभाग द्वारा उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोल्टन के भंडार कहाँ पाए गए हैं? तो दोस्तों, अभी हाल ही में केन्या में कोल्टन के भंडार पाए गए हैं और इस दुर्लभ खनिज का उपयोग electric car battery, mobile phone और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के निर्माण में किया जाता है। कोल्टन बेसिकली कोलम्बाइट और टेंटलाइट का एक संक्षिप्त रूप है जिसका उपयोग विभिन्न उद्योगों में किया जाता है और कोल्टन की अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में मांग बढ़ रही है, जिससे वैश्विक बाजार में केन्या की संभावनाएं बढ़ रही हैं। कोल्टन एक खनिज अयस्क होता है जिसमें टेंटलम और नाइओबियम दोनों शामिल होते हैं और सबसे अधिक कोल्टन के भंडार कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के पास हैं, जहां पर दुनिया के 70% कोल्टन भंडार पाए जाते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, यह मनाया जाता है फरवरी के प्रथम सप्ताह में और इस वर्ष की अगर थीम की बात करें तो इस वर्ष की थीम है शांति के लिए एकजुट, यूनाइटिंग फॉर पीस। और विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह पहली बार 23 सितंबर 2010 को जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला द्वितीय द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रस्तावित किया गया था। इसके बाद 20 अक्टूबर 2010 को इसे संयुक्त राष्ट्र द्वारा सर्वसम्मति से अपनाया गया और तभी से फरवरी के पहले सप्ताह को विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। और पहला विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह का आयोजन 2011 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व आर्द्र भूमि दिवस प्रति वर्ष 2 फरवरी को मनाया जाता है और इस वर्ष की जो थीम है वह है आर्द्र भूमि और मानव कल्याण, वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग। आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए समर्पित रामसर कन्वेंशन को 2 फरवरी 1971 को अपनाया गया था, जिसने विश्व आर्द्र भूमि दिवस के लिए मंच तैयार किया था। और पहली बार विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी उन्नीस को रामसर सम्मेलन के 16 वर्ष पूरे होने पर मनाया गया था। ये जो रामसर सम्मेलन है या जो आर्द्र भूमि है, ये पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य को बनाए रखने में उनकी भूमिका पर जोर देते हुए आर्द्र भूमि के संरक्षण और टिकाऊ उपयोग को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स CPI 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो दोस्तों, इस इंडेक्स में भारत तिरानवे स्थान पर है। यह जो इंडेक्स है transparencyinternational द्वारा 30 जनवरी 2024 को जारी किया गया है, जिसमें 180 देशों का मूल्यांकन किया गया और 180 देशों में हमारा जो भारत देश है वह तिरानवे स्थान पर था, जबकि वर्ष 2022 में भारत पिचासीवें स्थान पर था। मतलब इस वर्ष हमारे भारत देश की स्थिति और गिर गई है। और 180 देशों में हमारे पड़ोसी पाकिस्तान को 133वां स्थान और श्रीलंका को 115वां स्थान मिला है और डेनमार्क निरंतर छठे वर्ष इस सूचकांक में शीर्ष पर है। इसके बाद फिनलैंड और न्यूजीलैंड का नंबर आता है और सबसे कम 11 अंक के साथ सोमालिया 180वें स्थान पर है। थोड़ा सा हम transparencyinternational के बारे में देख लेते हैं। transparencyinternational एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में बर्लिन में की गई थी। यह एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संस्था है जो भ्रष्टाचार के निवारण आदि पर अपना ध्यान केंद्रित करती है। इसके सबसे उल्लेखनीय प्रकाशनों में ग्लोबल करप्शन बैरोमीटर और करप्शन परसेप्शन इंडेक्स शामिल है। और इसका जो अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय है वह जर्मनी की राजधानी बर्लिन में है। इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वह है डैनियल एरिक्सन और जो इसके चेयरमैन हैं वह है डेलिया रूबियो। हमारा अगला क्वेश्चन है, कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों, यह पक्षी अभ्यारण्य स्थित है तमिलनाडु में और अभी हाल ही में ये चर्चा में है क्योंकि कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य और लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन को रामसर सूची में जोड़ा गया है और इसके साथ ही कर्नाटक के मगदी केरे संरक्षण रिजर्व, अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व और अघनाशिनी मुहाना को भी रामसर साइट में जोड़ा गया है। इन साइट, इन साइटों के जोड़ने से अब भारत में रामसर साइट की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? 80। यहाँ पर ये आप सभी को देख सकते हैं। हम रामसर कन्वेंशन के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। रामसर साइट एक्चुअली में वेटलैंड्स होते हैं जिनका अंतर्राष्ट्रीय महत्व होता है और वेटलैंड्स के कन्वेंशन को ही रामसर कन्वेंशन कहा जाता है। रामसर सम्मेलन 1971 में यूनेस्को द्वारा स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संधि है और जो रामसर स्थान है यह ईरान में स्थित है, जहां 1971 में अंतर्राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। आर्द्र भूमि की सुरक्षा और संरक्षण के लिए 172 देशों ने इस पर हस्ताक्षर किए हैं और पहली साइट 1974 में ऑस्ट्रेलिया में कोबोर्ग प्रायद्वीप पर नामित की गई थी। और भारत की बात करें तो भारत में पश्चिम बंगाल में सुंदरबन सबसे बड़ा रामसर स्थल है और विश्व वेटलैंड दिवस हर साल 2 फरवरी को मनाया जाता है और इस बार की जो थीम है वह है wetlands and human wellbeing. Next question है, kheloindiawintergames 2024 का शुभंकर क्या है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने kheloindiawintergames 2024 का शुभंकर लॉन्च किया है और यह है सीने सी हिम तेंदुआ। और शीतकालीन खेलों का यह 2024 में लगातार चौथा संस्करण होगा और इन खेलों का प्रथम चरण पहली बार केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में 2 से 6 फरवरी तक आयोजित किया जा रहा है और दूसरा चरण 21 से 25 फरवरी तक गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में आयोजित किया जाएगा। और इस बार शीतकालीन खेल 2024 का जो शुभंकर है वह एक हिम तेंदुए को बनाया है। इसे सीने सी या लद्दाख क्षेत्र में शान के नाम से जाना जाता है। यदि हम हिम तेंदुआ की बात करें तो यह जम्मू कश्मीर और लद्दाख के 3200 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों का मूल निवासी होता है और भारत में हिम तेंदुए मुख्य रूप से Hemis national park, Kanchenjunga national park, Gangotri national park और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। ये है सीनेसी हिम तेंदुआ और ये है इस वर्ष विंटर गेम्स 2024 का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय तट रक्षक स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, प्रतिवर्ष एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक स्थापना दिवस मनाया जाता है। भारतीय तटरक्षक भारत का एक सशस्त्र बल है जो समुद्री हितों की रक्षा कर समुद्री कानून को लागू करता है। और इस वर्ष 2024 में हम अड़तालीसवां भारतीय तट रक्षक दिवस मना रहे हैं। और जो हमारा भारतीय तट रक्षक है, इसकी स्थापना 1 फरवरी 1977 को की गई थी। तट रक्षक बल की प्राथमिक जिम्मेदारियों में अपतटीय सुरक्षा, समुद्री सुरक्षा और तटीय सुरक्षा के साथ साथ भारत के विशेष आर्थिक क्षेत्र की सुरक्षा करना शामिल है। और वर्तमान में भारतीय तटरक्षक बल को दुनिया के चौथे सबसे बड़े तटरक्षक बल के रूप में स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I S S F विश्व कप 2024 में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो दोस्तों, दिव्यांश सिंह पवार ने विश्व कप 2024 में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके साथ ही रिदम सांगवान और उज्जवल मलिक ने 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम में स्वर्ण पदक जीता है, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सोनम उत्तर मस्कर महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल में रजत पदक जीता है, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अर्जुन बाबूता और सोनम उत्तम मस्कर ने 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम में रजत पदक जीता है, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों को। और अनुराधा देवी ने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में रजत पदक जीता है, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अखिल श्योरण ने पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में कांस्य पदक जीता है, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में सबसे अधिक पदक किस राज्य ने जीते? तो दोस्तों, छठे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में mahrashtra राज्य ने सबसे अधिक पदक जीते हैं और यह पहले स्थान पर रहा है। इसने सत्तावन गोल्ड जीते हैं, 48 सिल्वर और तिरपन कांस्य पदक जीत के साथ तालिका में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। इसके बाद तमिलनाडु राज्य को स्थान मिला है, जिसने 38 गोल्ड मेडल, 21 सिल्वर मेडल और 39 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। और तीसरे स्थान पर हरियाणा है, चौथे पर दिल्ली, पांचवें पर राजस्थान। और यदि हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश चौदहवें स्थान पर रहा, जिसमें इसने छह गोल्ड मेडल, बारह सिल्वर मेडल और बारह ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदा तंसीक युद्ध अभ्यास किन देशों के मध्य आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों, यह युद्ध अभ्यास आयोजित किया जाता है भारत और सऊदी अरब के बीच में। और इस सैन्य अभ्यास सदा तंसीक का आयोजन 29 जनवरी से 10 फरवरी 2024 तक बीकानेर राजस्थान में किया जाएगा। और भारतीय सेना की टुकड़ी में 45 कर्मी शामिल होंगे, जिनका प्रतिनिधित्व ब्रिगेड ऑफ द गार्ड्स की एक बटालियन कर रही है। इसी तरह 45 जवानों वाली सऊदी अरब की टुकड़ी का प्रतिनिधित्व रॉयल सऊदी लैंड फोर्सेस कर रही है। यह युद्ध अभ्यास संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय सात के अंतर्गत आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त गामा एज प्रजाति का संबंध इनमें से किससे है? तो दोस्तों, अगस्त्य गामा एज प्रजाति का संबंध छिपकली से है। अभी हाल ही में शोधकर्ताओं ने केरल के पश्चिमी घाट में छिपकली की एक नई प्रजाति अगस्त्य गामा एज की पहचान की है। यह नई मिली प्रजाति, जिसका नाम अगस्त्य गामा एज या उत्तरी कंगारू छिपकली है, अगामिडी फैमिली से संबंधित है, जिसकी विशेषता इसका छोटा आकार और अधिकतम लंबाई 4.3 सेंटीमीटर है। छोटी छिपकलियों की इस नई प्रजाति को शोधकर्ताओं ने छोटा ड्रैगन बताया है और तमिलनाडु की शिवगिरी पहाड़ियों में पाए जाने वाले अगस्त्य गामा बेडडोमी के बाद यह प्रजाति अगस्त्य गामा जीन्स में दूसरी प्रजाति है और जो इसका नाम है जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ लंदन के evolutionary distinct and globally endangered कार्यक्रम के नाम पर रखा गया है। इस छिपकली की खोज अभी हमारे शोधकर्ताओं ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, upi शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में फ्रांस के द्वारा upi को शुरू किया गया है और यह upi शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश बन गया है। 2 फरवरी को भारतीय दूतावास ने फ्रांस में पेरिस के एफिल टावर पर यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस upi को औपचारिक रूप से लॉन्च किया। National payment corporation of India NPCI और फ्रांस की लायरा कलेक्ट ने upi को लागू करने का समझौता किया है। और यदि हम upi की बात करें तो इसको 2016 में लॉन्च किया गया था, जिसे एनपीसीआई ने बनाया है। तो दोस्तों, इसके अलावा अभी हाल ही में उनहत्तरवें filmfare पुरस्कार वितरित किए गए हैं। तो इनमें जो मुख्य अवार्ड दिए गए हैं उनको हम देख लेते हैं। तो जो हमारा उनहत्तरवां filmfare पुरस्कार समारोह है 27 से 28 जनवरी 2024 को गांधीनगर गुजरात में आयोजित किया गया था। इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म लोकप्रिय कैटेगरी में बारहवीं फेल को मिला है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक विधु विनोद चोपड़ा को मिला है, जिन्होंने बारहवीं फेल को डायरेक्ट किया था। और सर्वश्रेष्ठ पटकथा का अवार्ड भी बारहवीं फेल को मिला है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रणबीर कपूर को मिला है एनिमल मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड आलिया भट्ट को मिला है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए। सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरुष कैटेगरी में यह अवार्ड विक्की कौशल को मिला है डंकी मूवी के लिए। सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यह अवार्ड मिला है शबाना आजमी को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए। और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से इस वर्ष डेविड धवन को पुरस्कृत किया गया है। और इन सभी को आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स अवार्ड भी दिए गए। तो बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जोराम को मिला है, जिसको कि देवाशीष मखीजा ने बनाया है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता क्रिटिक्स में यह अवार्ड दिया गया है विक्रांत मैसी को ट्वेल्थ फेल मूवी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है रानी मुखर्जी को मिसेस चटर्जी बनाम नॉर्वे मूवी के लिए। और यदि हम बात करें फिल्म फेयर पुरस्कार की शुरुआत की, तो सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में यह पुरस्कार दिए गए थे और इन्हीं के साथ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की भी स्थापना हुई थी। इसके अलावा अभी australianopen भी संपन्न हुआ है, जिसके विनर्स हम देख लेते हैं। तो मेंस सिंगल्स कैटेगरी में जो विनर रहे हैं वह हैं यानिक सिनर, जो कि इटली के प्लेयर हैं, और सिनर ने अपने करियर का यह पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है। यानिक सिनर को आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यदि हम वुमेन्स सिंगल्स की बात करें तो इसमें आर्यना सबालेंका ने यह ग्रैंड स्लैम जीता है, जो कि बेलारूस से बिलोंग करती हैं, और यह इनका लगातार दूसरा ग्रैंड स्लैम खिताब है। इनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यदि मेंस डबल्स की बात करें तो मेंस डबल में रोहन बोपन्ना, जो कि भारत के प्लेयर हैं, और मैथ्यू एबडेन, जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, इन दोनों ने मेंस डबल का खिताब जीता है। और इसी जीत के साथ रोहित बोपन्ना ओपन एरा में ग्रैंड स्लैम जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गए हैं। और यदि हम वुमेन्स डबल्स की बात करें तो यह ग्रैंड स्लैम जीता है हसी सु वेद, जो कि ताइवान से हैं, और एलिस मर्टेंस, जो कि बेल्जियम से हैं, इन्होंने वुमेन्स डबल्स का खिताब जीता है। इन दोनों को आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यदि हम मिक्स्ड डबल्स की बात करें तो इसको जीता है हसी सु वेद, जो कि ताइवान से हैं, और जॉन जेलिंस्की, जो कि पोलैंड से हैं, इन्होंने मिक्स्ड डबल्स का खिताब जीता है। इन दोनों को आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी 29 जनवरी 2024 से लेकर 4 फरवरी 2024 के बीच के कुछ महत्वपूर्ण इवेंट और खबरें। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। Thank you friends.